हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। बड़ों को मेरी तरफ से प्रणाम है और जो मेरी फ्रेंड्स हैं उनको मेरी तरफ से हेलो हाय है जी, क्या हाल है। डीएम में आप लोग मेरे से बहुत सारे क्वेश्चंस करते हैं दोस्तों, और मैं वहाँ पर भी आपको रिपीट करती हूँ कि प्लीज़ मुझे आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन बॉक्स में अगर आप आके पूछेंगे तो उससे क्या होता है कि आप जो क्वेश्चन कर रहे हैं वो हो सकता है दूसरों के भी दिमाग में हो, तो अगर मैं एक को आंसर कर रही हूँ तो वो उनको भी आंसर हो जाता है। तो उसका एक ये फ़ायदा होता है। ऐसे तो डीएम आप मुझे करते हैं तो उसमें भी मैं आपको रिप्लाई देती ही हूँ। तो बस इतना सा है कि आप अगर आपको कुछ भी पूछना है तो मुझे डीएम में आने की जगह आप सीधा यूट्यूब का जो मेरा जिसके ऊपर भी रिलेटेड आप मुझे क्वेश्चन पूछ रहे हैं जो वीडियो देखने के बाद में, उसके नीचे अगर आप मुझसे पूछेंगे तो वो बाकियों के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। बाकी आपका स्वागत है, आप कहीं पे भी आके पूछ सकते हैं। आप मुझे मेल कर रहे हैं, मैं उसका भी रिप्लाई जितना हो सकता है उतना मैं पॉसिबल होता है मैं देती हूँ। आंसर हो पाते हैं मैं उतने दे पाती हूँ। सॉरी है उनके लिए जिनके मैं रिप्लाई नहीं कर पा रही हूँ, उनके लिए बहुत बहुत सॉरी है, लेकिन जहाँ तक होगा मैं कवर अप करने की कोशिश करूँगी। आज हम anti ageing removal wrinkle treatment देखने वाले हैं। इसमें जो मैं मेथड बताने वाली हूँ वो एक जापानीज़ मेथड है। जी हाँ, जापानीज़ मेथड है। वहाँ पर ये चीज़ तो फेमस है, लेकिन इंडिया में भी बहुत सारे DIY इसके ऊपर बन चुके हैं और बनते जा रहे हैं। उसमें कुछ ना कुछ एडिशंस होता है जो और ज़्यादा आपको बेनिफिट देता है। तो आज का जो वीडियो है उसमें हम दो स्टेप कैरी करेंगे। एक में होगा जो हमारी स्किन को पॉलिश करने का काम करेगा, सेकेंड स्टेप में होगा जो हमारे hyaluronic acid, जो आपने अभी बहुत ज़्यादा सुन रहे होंगे, न्यूज़ में आता है, बहुत सारे सोशल नेटवर्किंग साइट पे उसके बारे में दिया जा रहा है, बहुत ज़्यादा परचेजिंग भी हो रही है, बहुत ज़्यादा ऐड भी हो रही है। तो उसी का एक कज़न हमारे घर पे हमेशा मौजूद रहता है, जो हमें माउथ में जब हमें प्रॉब्लम होती है हम उसको यूज़ करते हैं। अगर आपको आइडिया आ गया होगा तो प्लीज़ आप थोड़ी देर के लिए वेट कर लीजिए, आगे मैं बताने वाली हूँ उसको यूज़ कैसे करना है। इसमें जो हमने मेथड यूज़ किया है वो दो तरह का है और जो चीज़ इसमें यूज़ में आ रही है वो सिंगल एक चीज़ से दोनों चीज़ बनेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताती जाऊंगी और इसके यूजेस एंड इफ़ेक्ट्स एंड किस तरह से आपको इसको अप्लाई करना है। तो आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, बीच में से स्किप मत करिएगा। हो सकता है उसमें मैं जो चीज़ ऐड कर रही हूँ साथ साथ में वो स्किप हो जाए तो लास्ट में आपको लगे यार यार ये चीज़ का तो इतना इफेक्ट नहीं है जो अभी मेरी स्किन पे लग रहा होगा आपको, क्योंकि मेरी स्किन पे कोई मेकअप नहीं है एज you can see, क्योंकि जस्ट मैंने अभी वो किया है और अब मैं आपको बता रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेकिंग सेक्शन में चल के, जहाँ पर मैं आपको डिटेलिंग में बताती हूँ।
वहाँ जाने के पहले प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे आए हैं पहली बार, नए हैं, या आप अपनी फ्रेंड वगैरह को ये रिकमेंड किए हैं और वो ये चैनल देखना है तो प्लीज़ कर लो SCRIBE. Like बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। क्यों? क्योंकि जो भी मेरे वीडियोस, जैसे कि मैं रेगुलर बनाती हूँ, दो मेरे वीडियोस आते हैं, एक व्लॉग का आता है, एक मेरा ब्यूटी से रिलेटेड आता है, दोनों के दोनों आपके नोटिफिकेशन बेल में अपने आप आ जाएगा, आपको ढूंढने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सेकेंड, आपको क्या करना है, Like बटन ज़रूर दबाना है। कुछ भी क्वेरीज है वो भी पूछनी है, इसका कैसा इफेक्ट आया है, रिजल्ट क्या आया है, वो भी आपने मुझे आके इस कमेंट सेक्शन में बताना है, ताकि मैं अगर उसमें मुझे कुछ और इम्प्रूव करना है, इम्प्रूवमेंट करनी है, तो वो मैं नेक्स्ट वीडियोस में इम्प्रूव कर सकूं। तो आपको आके इस चीज़ को ज़रूर मुझे बताना है कि आपके ऊपर इसका रिजल्ट कैसा आया, मेरे ऊपर तो कैसा आया आप लोग देख ही रहे हैं, आपके ऊपर इसका रिजल्ट क्या आया है ये आपने मुझे आके बताना है। तो चलिए मेरे मेकिंग सेक्शन में किस तरह से मैंने इसको बनाया है। सबसे पहले हमें लेना है एक धुला हुआ आलू। मैं धुला हुआ इसलिए कह रही हूँ क्योंकि हम इसको छील नहीं रहे हैं, पील नहीं कर रहे हैं, एज it is हम इसको यूज़ करेंगे, क्योंकि आलू के छिलके में भी बहुत सारे तत्व होते हैं। तो इसको आपको अभी कर लेना है कद्दूकस। आलू हमारी स्किन के ऊपर बहुत सारे बेनिफिट देता है, जैसे हमारी स्किन के ऊपर फाइन लाइंस को मिटाता है, रिंकल्स को मिटाता है, स्किन को टाइट रखने का काम करता है, क्योंकि इसमें स्टार्च होता है जो हमारी स्किन को ग्लो करने का काम करता है, नेचुरल ब्लीच करने का काम करता है। और क्योंकि इसमें स्टार्च होता है तो वो हमारी स्किन को 10 साल जमा रखने का काम करता है। इस तरह से आपने इसको कद्दूकस कर लेना है और कद्दूकस करने के बाद में हमें ये जो हमारा हमने कद्दूकस किए हैं रेशे हैं, इनको हमें फेंकना नहीं है, क्योंकि इसी से हमें क्लिनजर स्क्रबिंग यूज़ करना है, बनाना है। तो इसको बस आपको छान के इसका जूस अलग कर देना है, क्योंकि जूस का हमें नेक्स्ट स्टेप में इसका काम है और उस जूस में भी हमें क्या मेन है जो हमें यूज़ करना है वही हमें आगे वाले स्टेप में दिखेगा। इस तरह से आप इसको कपड़े की मदद से चाहे छान लीजिए, चाहे छलनी की मदद से छान लीजिए। मैंने इस तरह से स्टेनर की हेल्प से इसको छान लिया है और इसके पानी को हमें 10 से 15 मिनट तक रख देना है अलग से, ताकि उसके नीचे जो उसका, अ, ब्लीचिंग है वो उसके नीचे बैठ जाए। जो स्टार्च होता है, जो स्टार्च होता है उसको नीचे बैठाना है। इसके लिए हमें इसको 10 से 15 मिनट तक अलग से रखना होगा। इस तरह से आप इसको छान लीजिए। आलू की मेन प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारे स्किन के ऊपर दाग धब्बे होते हैं उसको हटाने का बहुत अच्छा एक सोर्स है। साथ ही साथ ये हमें गोरा करने में भी बहुत हेल्प करता है। आलू हमारे स्किन के सेल्स को रिपेयर करने का भी काम करता है।
आलू हमारी स्किन के डैमेज सेल को रिपेयर करने का काम करता है, क्योंकि इसमें होता है ढेर सारा potassium, phosphorus, magnesium and amino acid, मतलब ऐसी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ इसमें मौजूद होती हैं सिर्फ सिंगल एक आलू में। तो इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं। एक दूसरे बाउल में अब हम स्टार्ट करेंगे प्रोसेस क्लिनजिंग का। उसके लिए खाली बाउल लीजिए और उसमें आपको वो जो आलू के रेशे हमने निकाले हैं वो दो चम्मच ले लीजिए, एक बार के लिए काफ़ी रहते हैं, तो दो चम्मच ये हम ले लेते हैं। साथ में हमने इसमें ऐड करना है रॉ मिल्क। रॉ मिल्क में भी बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपके कलर को निखारने में और आपके स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव करने का काम करती है, और अगर आपके स्किन सेल डेल हो मतलब डैमेज हो गए हैं उसको भी वो रिपेयर करने का काम करती है। इसके साथ में हमने इसमें ऐड करना है थोड़ा सा एक चम्मच हनी, और इससे हमें अब अपने स्किन को करना है क्लिनजिंग। क्लिनजिंग करने से क्या होगा कि जितनी भी हमारे स्किन में डीप डीप तक जो भी डस्ट मैल जमा है वो इससे निकलेगी और हमारी स्किन को ये जवान करने का काम करेगा। आलू को ही हमने एक तरह से स्क्रब मतलब पकड़, आलू जो इसमें रेशे हैं आपको उन्हीं को ही पकड़कर अपने फेस के ऊपर रब करना है अच्छे से। थोड़ा सा आपको मैसी लगेगा क्योंकि इधर उधर गिरेगा, बट ठीक है, हम कॉटन वगैरह इसमें यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि कॉटन से सिर्फ दूध हमारे फेस पे लगेगा और हमें वो जो आलू के रेशे हैं हमें उनसे अपने फेस को मसाज करनी है। तो बस आपको ये ध्यान देना है कि आलू को आप अपने हाथ में लीजिए और उसको अपने फेस के ऊपर रब करिए। इससे क्या होगा कि जितने भी आपके स्किन के ऊपर इम्प्योरिटीज़ हैं, रफनेस है, और जैसे स्किन थोड़ी थोड़ी सी रफ लगती है, काफ़ी हार्ड लगती है, वो इस प्रोसेस में एकदम आपकी स्किन स्मूथ हो जाएगी। रॉ मिल्क हमारे स्किन को टाइट बनाता है और आलू हमारे स्किन के ऊपर जो मेलानिन होता है, जो कलर देता है, उसको वो इम्प्रूव करने का काम करता है। और जब ये दोनों मिल जाते हैं तो उसका बेनिफिट हमें डबल मिलता है, बोनस के जैसे। आलू के स्टार्च में नेचुरल ब्लीचिंग की प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो बिना किसी हार्म के, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के हमारी स्किन को नेचुरल ब्लीच करती हैं। ये जो नीचे स्टार्च बैठा हुआ है यही ब्लीचिंग का काम करेगा, इसीलिए ऊपर से आपको ये पानी हटा देना है, बट पानी फेंकिएगा मत, हो सकता है आगे आपको ये यूज़ में आए। इसके साथ में हमने इसमें ऐड करना है एक चम्मच ओट्स पाउडर। ओट्स आपकी स्किन को जवान रखने का काम करता है, साथ ही साथ ये आपकी स्किन के ऊपर निखार का काम करेगा और आपको इंस्टेंट ग्लो देगा। अब इसके साथ हमने क्योंकि इसमें ऐड किया है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन जो hyaluronic acid की ही एक कज़न फॉर्म है। ग्लिसरीन का काम क्या है, अगर आपकी स्किन में मॉइस्चराइज नहीं है, नमी नहीं है आपकी स्किन में नेचुरल, तो ये क्या करता है, एनवायरनमेंट से आपके स्किन को नमी देता है, मॉइस्चराइज करता है। और इसका आपकी स्किन के ऊपर इफ़ेक्ट ये आता है कि आपकी त्वचा बूढ़ी नहीं लगती है। मतलब अगर आप देखें कि बहुत लोगों की त्वचा जो होती है वो ड्राई होती है, ड्राई होने से रिंकल्स, लाइन्स ही बहुत ज़्यादा दिखते हैं, जिसकी वजह से हमारी स्किन के ऊपर एजिंग प्रोसेस फास्ट दिखता है। तो ग्लिसरीन हमारी स्किन को जो एजिंग प्रोसेस है उससे बचाता है और हमारी स्किन को नमी देने का काम करता है। इसको आपको रेगुलर यूज़ करना चाहिए, लेकिन किस चीज़ के साथ आप इसको यूज़ करेंगे ये आपको बहुत ध्यान देना है। इसको हमने तीन से चार ड्रॉप्स मिलाया है और ये पैक बना के आपको रख लेना है, क्योंकि क्लिनजिंग के बाद हमें इसको लगाना है। ये थोड़ा सा मुझे ड्राई लग रहा था तो मैंने इसमें वही जो आलू का पानी मैंने आपको शुरुआत में बोला था आपको फेंकना नहीं है, वही पानी की एक चम्मच मैंने इसमें ऐड की। आपको अगर ये पूरी बॉडी के ऊपर लगाना है तो आप उसके अकॉर्डिंग इसको तैयार कर लीजिएगा। पानी को उतना ही डालिएगा कि वो चिपके आपकी स्किन के ऊपर, ये पैक ये गिरना नहीं चाहिए, लिक्विड नहीं होना चाहिए, थिक पेस्ट बनना चाहिए।
अब इस प्रोसेस में आपको ये जो आलू के लच्छे हैं इसी को ही उठा के अपने फेस के ऊपर आपको अच्छे से रब करना है। ये कॉटन वॉटन आपको यूज़ नहीं करनी है, उसी को ही आपको अच्छे से मसाज करनी है। और उसके बाद देखिए मैंने वॉश कर लिया है, अभी आपको डिफरेंस पता चल रहा होगा। सेकेंड स्टेप में अब हमें जो दूसरा वाला हमने ब्लीचिंग पैक बनाया था वो हमें लेना है और इसको आपको किसी ब्रश की हेल्प से लगाना पड़ेगा। पूरे फेस पे अच्छी तरह लगा लीजिए, नेक वगैरह पे भी अगर आपको लगाना है तो आप वो भी लगा सकते हैं। इसको लगाने के बाद में आपको 10 मिनट के लिए इसको छोड़ना पड़ेगा। जब हल्का सा ये माइल्ड सा ड्राई हो जाए तब आपको इसकी करनी है मसाज। और मसाज में आपको जितने भी स्टेप्स हैं वो सारे के सारे ऊपर की तरफ जाने चाहिए। जितने भी आप मसाज करें वो सब ऊपर की तरफ डायरेक्शन में, जिस तरह से देखिए मैं कर रही हूँ इसी तरह से ऊपर की डायरेक्शन में जाना चाहिए ताकि स्किन नीचे की तरफ ढलके नहीं, क्योंकि अगर हम नीचे की मसाज करेंगे तो स्किन लूज़ होने के चांसेस रहते हैं। इसीलिए स्किन को ऊपर की तरफ करिए। और अपनी जॉ लाइन पे आप जब भी कोई पैक लगाते हैं ये वाला मसाज ज़रूर करिए, क्योंकि जॉ लाइन के यहाँ पर स्किन बहुत लूज़ लगती है, बहुत गंदी लगती है। तो ये स्टेप आपको ज़रूर करना है साथ में। अब आप नोटिस करेंगे खुद ही जब सेकंड स्टेप हमने कर लिया है, खुद से आपको दिखेगा कि आपकी स्किन कितनी क्लीन लग रही है, फेस के ऊपर कोई मेकअप नहीं है, कुछ नहीं है, तो भी इतना अच्छा ग्लो दिख रहा है। I hope आपको मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ कर लो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और दोबारा मिलते हैं मेरे चैनल Rekha Singh life पर। Bye bye.